जी हाँ मेरे बच्चों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Pradeeps Biology में और मैं हूं प्रदीप गौड़। बहुत सारे स्टूडेंट जो कि ये जानते हैं कि हमारे बोर्ड के एग्जाम में, नीट के एग्जाम में, साथ ही साथ MST CET के एग्जाम में डायग्राम बेस्ड क्वेश्चन आते हैं। अगर हम बात करें मेरे बच्चों मेरे बोर्ड के एग्जाम में, तो हमारे बोर्ड के एग्जाम में एटलीस्ट 8 to 10 marks के जो क्वेश्चन होते हैं वो टोटली डायग्राम बेस्ड होते हैं। जी हाँ, चैप्टर फर्स्ट हो गया, चैप्टर सेकंड हो गया, ठीक है, चैप्टर 4 हो गया आपका, चैप्टर 8 हो गया। यहां से देखिए मोस्टली जो होते हैं क्वेश्चन वो डायग्राम बेस्ड पूछे जाते हैं। अगर आपको डायग्राम पता है तो सारे के सारे क्वेश्चन आप सॉल्व कर सकते हैं। और भी कौन कौन से ऐसे डायग्राम हैं जो कि इंपॉर्टेंट है, जिन्हें हमें पढ़ करके ही जाना चाहिए, जैसे कि 8 से 10 मार्क जो है वो कंपलसरी हमारे हाथ में होने चाहिए, वो जाने नहीं चाहिए। चलिए मेरे बच्चों स्टार्ट करते हैं ये वंडरफुल सेशन। और अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे साथ नीट, MST CET और साथ ही साथ बोर्ड की प्रिपरेशन करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। और पसंद आए वीडियो तो ही लाइक और शेयर करिएगा, अदरवाइज करने की जरूरत नहीं है। चलिए मेरे बच्चों स्टार्ट करते हैं ये वंडरफुल सेशन। चलिए देखते हैं मेरे बच्चों। तो सबसे पहले अगर हम चैप्टर फर्स्ट की बात करें हम, ठीक है, कुछ ज्यादा ही स्लो हो रहा है, ठीक है, रुक जाओ रुक जाओ, कुछ तो करना पड़ेगा इसका ये ना। हाँ एक सेकंड मेरे बच्चों, एक सेकेंड रुक जाओ, इसको मैं ना थोड़ा सा घुमाता हूं, रुक जाओ। हाँ ये देखो, ठीक है। चलो पहले हम देखते हैं कि सबसे पहला हमारा इंपॉर्टेंट चैप्टर, इंपॉर्टेंट डायग्राम कौन सा है, ठीक है। तो देखिए मेरे बच्चों, सबसे पहला तो हमारा इंपॉर्टेंट डायग्राम यही है फ्लावर का। फ्लावर का डायग्राम आपको पता होना चाहिए कि किस पार्ट को क्या बोलते हैं, सेपल कौन सा है, पेटल कौन सा है, एंड्रोसियम कौन सा है, गाइनोसियम कौन सा है, स्टिग्मा क्या है, स्टाइल क्या है, ओवेरी क्या है, ये सारी चीजें आपको पता होनी चाहिए। तो सबसे पहला आपका फ्लावर का डायग्राम मोस्ट इंपॉर्टेंट, ठीक है मेरे बच्चों, मोस्ट इंपॉर्टेंट, ये आपको पता ही होना चाहिए। साथ ही साथ बात करें अगर हम नेक्स्ट पेज पर, तो नेक्स्ट पेज पर मेरे बच्चों आपको ये एंथर, टीएस ऑफ एंथर पता होना चाहिए, ये आप जरूर डायग्राम इसकी प्रैक्टिस कर लीजिए। वहीं पर हम बात करें कुछ आगे की तरफ, तो आगे की तरफ देखिए यहां पर दो ऐसे डायग्राम हैं जो कि बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। कौन कौन सा सर जी सामने दिख रहा है मेरे बच्चों, सामने दिख रहा है कौन कौन सा, डेवलपमेंट ऑफ मेल गैमेटोफाइट है ना, पॉलन ग्रेन्स का डेवलपमेंट, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। साथ ही साथ एनाट्रोपस ओव्यूल, ये जो एनाट्रोपस ओव्यूल है मेरे बच्चों ये तो सबसे ज्यादा है, वेरी वेरी, जितना वेरी लगा सकते हो उतना लगा लो, बिना इसके तो तुम्हें कुछ भी समझ में नहीं आएगा। मैं आपको बताऊं, अगर यहीं से मेरे बच्चों, यहीं से मैं आपको बताऊं 5 मार्क्स के क्वेश्चन पूछे गए थे इस बार बोर्ड के एग्जाम में, जिसको पता है उसको पता है, जिसको नहीं पता नहीं पता है, ठीक है। बस इसी एनाट्रोपस ओव्यूल से, ठीक है, पोस्ट फर्टिलाइजेशन चेंजेस से डायरेक्ट दो क्वेश्चन का मार्क्स, दो क्वेश्चन का आया था, 2 मार्क्स का आया था, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं मेरे बच्चों, आगे की तरफ बढ़ते हैं। और ये देखिए डेवलपमेंट ऑफ फीमेल गैमेटोफाइट, ठीक है, डेवलपमेंट ऑफ फीमेल गैमेटोफाइट काफी इंपॉर्टेंट है। कैसे एम्ब्रियो सैक का डेवलपमेंट होता है, एग का कैसे फॉर्मेशन होता है, वो हमें जानने को यहाँ पर मिलता है, तो इसे भी आप पढ़ लेंगे। साथ ही साथ आगे की तरफ अगर हम बढ़ें, आगे की तरफ बढ़े हम, तो ये आपको करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। पॉलिनेशन वगैरह की ट्रिक मैंने दी है, जाकर देखिए। और बाकी सारी चीजें यहाँ पर देखिए, पोरोगैमी, चैलेजोगैमी, मीजोगैमी, बहुत ही ईजी है। एंट्री ऑफ पॉलन ट्यूब, अगर वो माइक्रोपाइलर एंड से हो रहा है, ठीक है, we already know, हाँ, कि अगर हम ये माइक्रोपाइलर एंड है, ये चैलेजल एंड है, तो माइक्रोपाइल से अगर यहाँ से पॉलन ट्यूब इंटर कर रहा है तो क्या बोलेंगे, पोरोगैमी। अगर चैलेजा के ऊपर से आ रहा है, चैलेजल साइड से आ रहा है, तो क्या बोलेंगे, चैलेजोगैमी। और इंटेगुमेंट के यानी बीच से अगर इंटर कर रहा है तो क्या बोलेंगे, मीजोगैमी। सिंपल सर जी, क्या बात है, क्या बात है सर, बहुत अच्छा सर जी। आगे देखो मेरे बच्चों, यहाँ पर देखो डबल फर्टिलाइजेशन, ठीक है, very very important, very very important, ये जरूर देखिएगा मेरे बच्चों, डबल फर्टिलाइजेशन, यहां से बहुत सारे क्वेश्चन पूछे गए हैं मेनी टाइम्स, ठीक है, मेनी टाइम्स यहां से क्वेश्चन पूछे गए हैं, इसे आप बना लेंगे। साथ ही साथ अच्छा, ये आपको इंडोस्पर्म का स्ट्रक्चर पढ़ने की जरूरत नहीं। अच्छा, एम्ब्रियो सैक मेरे बच्चों, जो डाइकॉट का एम्ब्रियो है, ठीक है, इसके डेवलपमेंट पढ़ लेना, पीजी हेमा, मैंने ट्रिक बताया आपको, जाकर वन शॉर्ट वीडियो अपलोडेड है चैप्टर फर्स्ट की और सेकंड की, जाकर आप देख सकते हैं, ठीक है। तो ये काफी इंपॉर्टेंट है। साथ ही साथ मेरे बच्चों, साथ ही साथ अब आते हैं मेरे बच्चों चैप्टर सेकंड पर, ठीक है, चैप्टर सेकंड पर इधर आपको और बाकी डायग्राम से क्वेश्चन मुझे नहीं लगता कि पूछे जाते हैं, ठीक है, और इंपॉर्टेंट भी नहीं है, ठीक है। वहीं अगर हम बात करें चैप्टर सेकंड पे मेरे बच्चों, तो चैप्टर सेकंड कहां तक चले गए सर जी, कुछ ज्यादा ही ऊपर हो गया ना, वेट ए सेकंड मेरे बच्चों, हाँ रुक जाओ। चैप्टर सेकंड यहां पर देखो मेरे बच्चों, चैप्टर सेकंड में आपको क्या पढ़ना है, चैप्टर सेकंड में कौन से डायग्राम, मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम पढ़ लेंगे, और सेमनीफेरस ट्यूब्यूल का स्ट्रक्चर पढ़ लेंगे मेरे बच्चों, ठीक है, सेमनीफेरस ट्यूब्यूल का स्ट्रक्चर पढ़ लेंगे। और फिर उसके बाद नीचे की तरफ अगर हम आए, ठीक है, नीचे की तरफ हम आए तो फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम, इस बार जो मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम से क्वेश्चन पूछा गया था, लेकिन हो सकता है कि 2023 का जो एग्जाम हो उसमें फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम से क्वेश्चन पूछ ले, ठीक है। और मैं आपको बता दूं चैप्टर फर्स्ट और सेकंड टोटली डायग्राम बेस्ड है, तो अगर आपको डायग्राम समझ में आता है तो सब कुछ समझ में आएगा, ठीक है। ओवेरी का स्ट्रक्चर वेरी इंपॉर्टेंट मेरे बच्चों, ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट। ये ओवेरी का स्ट्रक्चर है, ये तुम्हें आना ही चाहिए। अगर ये तुम्हें पता है, डेवलपमेंट ऑफ फॉलिकल्स पता है, कैसे ग्राफियन फॉलिकल मैच्योर होते हैं, कैसे प्राइमरी oocyte secondary oocyte में कन्वर्ट होता है, तो आपको मेंस्ट्रुअल साइकिल पढ़नी होगी। और अगर आपने मेंस्ट्रुअल साइकिल पढ़ा, ओवरी का स्ट्रक्चर पढ़ लिया, तो आपको डेफिनेटली यहाँ से मार्क्स मिलने ही मिलने हैं। मेंस्ट्रुअल साइकिल पूछा गया था और मेंस्ट्रुअल साइकिल पता होने के लिए आपके ओवरी में कैसे फॉलिकल्स का डेवलपमेंट होता है, कौन कौन से हार्मोन काम करते हैं, ये पता होना चाहिए। मेरे बच्चों यहाँ पर ग्राफियन फॉलिकल दिया है, ठीक है, इसके स्ट्रक्चर को पढ़ लेना, IM important है, बट इसके अंदर किसका स्ट्रक्चर बच्चों, सेकेंडरी oocyte यानी ओवम का, ठीक है, तो वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बट आप इसे पढ़ सकते हैं, ठीक है। चलिए आगे की तरफ बढ़ते हैं मेरे बच्चों, आगे की तरफ बढ़ते हैं। मेमोरी ग्लैंड ये जरूर पढ़ लेंगे मेरे बच्चों, काफी इंपॉर्टेंट है। मेमोरी ग्लैंड में मिल्क का फॉर्मेशन कैसे होता है, क्या क्या होती है डक्ट, नीट में मेनी टाइम क्वेश्चन पूछे गए हैं, हमारे बोर्ड के एग्जाम में भी कई बार क्वेश्चन पूछे गए हैं यहाँ से, ठीक है। चलिए आगे की तरफ बढ़ते हैं। मेमोरी ग्लैंड का पढ़ लिया आपने। उसके बाद ये जो चार्ट दिख रहे हैं ना बच्चा, ये चार्ट वेरी वेरी आईएमपी करो, वेरी वेरी आईएमपी करो, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट मेंस्ट्रुअल साइकिल का ये चार्ट दे देता है। फिर आपको दे देगा option A B C D, ये है क्या। सपोज करो ये लाइन दे दिया, बोला कि ये कौन सा हार्मोन है, ये बताओ कौन सा हार्मोन है, ये ब्लू वाला बी है, ये कौन सा हार्मोन है, ठीक है। या फिर यहाँ पर दे देगा कि ये जो येलो पार्टिकल दिख रहा है ये सी है, बताओ ये क्या है, ठीक है। ये ऐसे सारी चीजें दे देगा। ये स्टेजेस दे देगा कि यहाँ पर ये जो लाइन है ये किस स्टेज की है, तो आप बोलेंगे ओवुलेशन, ठीक है। ऐसे आपको मैच करना होता है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं मेरे बच्चों, आगे बढ़ते हैं। आगे की तरफ देखो स्पर्मेटोजेनेसिस और ऊजेनेसिस का स्ट्रक्चर, ठीक है, नीट में तो बहुत बार पूछा गया है। स्पर्मेटोजेनेसिस का स्ट्रक्चर पढ़ लेंगे, साथ ही साथ आगे चल के आप देखिएगा यहाँ पर नीचे ऊजेनेसिस है, तो ये ऊजेनेसिस का भी स्ट्रक्चर पढ़ लेंगे, ठीक है। ऊजेनेसिस का भी स्ट्रक्चर यहाँ पर पढ़ लेंगे। और structure of sperm very very IMP, very very IMP, structure of sperm पढ़ लेंगे मेरे बच्चों। फिर क्या पढ़ेंगे, structure of ovum. Structure of ovum कहाँ दिया गया है मेरे बच्चों, यहाँ नीचे देखो ओवा का स्ट्रक्चर जो अनफर्टिलाइज एग है उसका, क्लियर है। अच्छा आगे की तरफ बढ़ते हैं मेरे बच्चों। फिर इसके बाद दो और डायग्राम है जो कि इंपॉर्टेंट है, दो और डायग्राम है जो कि इंपॉर्टेंट है, ठीक है। यहां पर देखो ब्लास्टोसिस्ट का, ठीक है, ये ब्लास्टोसिस्ट दिया गया है मेरे बच्चों। ये ब्लास्टोसिस्ट से इस बार क्वेश्चन पूछा गया था कि सेल ऑफ रॉबर किसे कहते हैं, the trophoblast cell which are in the contact of inner cell mass is called Rauber cell. तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट होता है ब्लास्टोसिस्ट का, बस ये वाला स्ट्रक्चर जरूर पढ़ करके जाएंगे। साथ ही साथ साथ ही साथ मेरे बच्चों एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट में यहाँ पर देखिए एक और डायग्राम है, उसे पढ़ लेंगे, बस आपका काम हो जाएगा। ये वाला डायग्राम प्लेसेंटा का, ठीक है, ये थोड़ा तिरछा बनाया गया है, लेकिन इस डायग्राम को भी आप पढ़ लेंगे। मैंने बहुत सीधा बनाया हुआ है, जाकर देख लीजिएगा, ठीक है। वन शॉट वीडियो अपलोडेड है जैसा कि मैंने आपको बताया। आगे हम बात करें मेरे बच्चों, आगे हम बात करें, देखो टाइम नहीं है ना इसलिए जल्दी जल्दी कर रहा हूँ, ठीक है, कि इंपॉर्टेंट तुम्हें चीजें पता चल जानी चाहिए बस, ठीक है। अच्छा, उसके आगे देखो एक छोटा सा और अगर हम बात करें बर्थ कंट्रोल में तो कुछ डायग्राम और है मेरे बच्चों, ठीक है। यहाँ पर देखो वैसेक्टोमी और ट्यूबेक्टोमी, इसे देखकर ही पहचान लोगे, ठीक है। अब डायग्राम की बात है, ये क्या है बताओ, वैसेक्टोमी मेल में होती है, बी क्या है ट्यूबेक्टोमी। ऐसे दे देगा, बताया, पूछ लेगा आपसे कि बताइए क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, कौन सी प्रोसेस रिप्रेजेंट कर रहा है, तो आपको बताना पड़ेगा, ठीक है मेरे बच्चों। चैप्टर थर्ड, ठीक है, चैप्टर थर्ड के वहीं अगर हम बात करें मेरे बच्चों, ठीक है, थोड़ा सा नीचे की तरफ आते हैं, ठीक है, हाँ, चैप्टर थर्ड में मेरे बच्चों देखिए ये जो डायग्राम दिया गया है ना, यहाँ पे चार्ट जो दिया गया है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। इस बार नीट के एग्जाम में यहीं से क्वेश्चन पूछा गया था, 1 क्वेश्चन 4 मार्क्स के, ठीक है, तो ये जरूर पढ़ करके जाएंगे आप, ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। साथ ही साथ मेरे बच्चों इसके जब हम नीचे की तरफ आते हैं तो आपको कुछ चीजें देखने को मिलती हैं, ठीक है। ये पनेट स्क्वायर वगैरह तो बना ही लेंगे, ठीक है, वो तो करना ही है, प्रोसेसिंग है, ठीक है, वो डायग्राम तो है नहीं। रुक जाओ मेरे बच्चों, आगे देखते हैं, आगे देखते हैं। नीचे की तरफ देखिए क्रोमोसोम का स्ट्रक्चर बनाया गया है, यहां पर देखो ये वाला क्रोमोसोम का स्ट्रक्चर, ठीक है, ये वाला क्रोमोसोम का स्ट्रक्चर जरूर पढ़ लेंगे। ये वाला नहीं पढ़ेंगे तो भी चलेगा, लेकिन इसको पढ़ लेंगे। साथ ही साथ मेरे बच्चों मैं आपको बताऊं, एक छोटा सा और आपको करना है काम कि यहां से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ये आप देख रहे हो, रुक जाओ <clears throat> एक सेकेंड, ये वाला ये जरूर करके जाएंगे आप, फिल इन the blank है, इसे आप जरूर करके जाएंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये करके जाएंगे। फिर उसके बाद मेरे बच्चों नीचे की तरफ हम आते हैं तो हमें कुछ चीजें और मिलती हैं, ठीक है, कुछ चीजें और मिलती हैं। अब पनेट स्क्वायर की हेल्प से आप जानते हैं कि आपको यहाँ पर कलर ब्लाइंडनेस वगैरह निकालना पड़ता है, ठीक है, ये करके ही जाएंगे कलर ब्लाइंडनेस वाला, ठीक है, कलर ब्लाइंडनेस और सिकल सेल एनीमिया वगैरह का, ये सारी चीजें आप निकालेंगे। आगे की तरफ देखिए सिंड्रोम वगैरह तो मैंने आपको बताया ही था। अब आ जाइए चैप्टर 4 पे। चैप्टर 4 में मेरे बच्चों कुछ चीजें हैं जो आपको करके जानी चाहिए, जिससे कि टोटली सारी चीजें एक्सप्लेन हो जाती हैं, ठीक है, टोटली सारी चीजें एक्सप्लेन हो जाती हैं। जैसे अगर आपको ग्रिफिथ एक्सपेरिमेंट पढ़ना है तो ग्रिफिथ अगर आपको एक्सपेरिमेंट पढ़ना है तो ये बस इतना सा डायग्राम अगर आप पढ़ लेंगे मेरे बच्चों तो समझ में आपको सारी चीजें आ जाएंगी। ये देखिए अवेरी मैक्लियोड मैकार्टी का एक्सपेरिमेंट है, इसे पढ़ लेना इंपॉर्टेंट है, ये दोनों इंपॉर्टेंट है। साथ ही साथ हर्शी एंड चेयर्स का जो एक्सपेरिमेंट था मेरे बच्चों वो भी काफी इंपॉर्टेंट है, यहाँ नीचे दिया गया है, जरूर आप इसको पढ़ करके जाएंगे, ठीक है। यहाँ पर हर्शी एंड चेयर्स का एक्सपेरिमेंट है।
तो chapter 4 में ये हो गया आपका, ठीक है, chapter 4 में ये डायग्राम हो गया। फिर उसके बाद अभी हमारे पास क्या बचा है, सेंट्रल डोगमा, ठीक है, सेंट्रल डोगमा। लेकिन उससे पहले मेरे बच्चों मैं आपको बता दूं, ये जरूर पढ़ करके जाइएगा, ठीक है, हिस्टोन प्रोटीन वगैरह का, डीएनए पैकेजिंग इन प्रोकैरियोट और eukaryote, DNA packaging in eukaryote का मैंने फ्लो डायग्राम दिया है, जाकर देखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये पढ़ करके जाइएगा, ठीक है। यहाँ से क्वेश्चन आ सकते हैं डायग्राम में, ठीक है, पूछे गए हैं कई बार इससे पहले भी। आगे चलिए मेरे बच्चों, आगे चलिए देखते हैं। अच्छा, कोई मुझे बता सकता है क्या, कोई मुझे बता सकता है कि जो डीएनए होता है वो पॉजिटिवली चार्ज होता है या निगेटिवली चार्ज होता है? बताइए, डीएनए कैसा चार्ज होता है, पॉजिटिवली या निगेटिवली? सर डीएनए निगेटिवली चार्ज होता है। चलो मेरे बच्चों, यहाँ पर देखिए डीएनए रेप्लिकेशन में ये स्ट्रक्चर इंपॉर्टेंट है, इसे बना लेंगे, ठीक है। वहीं पर अगर हम बात करें कुछ नीचे की तरफ, तो मेरे बच्चों आगे हम पढ़ते हैं ट्रांसक्रिप्शन ट्रांसलेशन, वहां पर भी इंपॉर्टेंट कुछ डायग्राम दिए गए हैं। तो यहाँ पर देखिए ट्रांसक्रिप्शन का जो डायग्राम है इंपॉर्टेंट वो ये रहा, ये वाला डायग्राम काफी इंपॉर्टेंट है, ये जरूर पढ़ लीजिएगा, तभी आपको सारी चीजें समझ में आएंगी। फिर उसके बाद और नीचे की तरफ आएंगे मेरे बच्चों, तो यहाँ पर देखिए, ठीक है, स्प्लाइसिंग वगैरह दिया गया है, आरएनए का स्प्लाइसिंग, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। कैपिंग एंड टेलिंग करते हैं, ठीक है, हमें पता है कैपिंग एंड टेलिंग, chapter 4 मैंने पूरा पढ़ाया हुआ है, जाकर देखिएगा वीडियो। आगे देखो मेरे बच्चों, आगे देखो, यहाँ पर बड़े ही कुछ नॉनसेंस कोडॉन टाइप के लोग हैं, ठीक है। और मेरे बच्चों टीआरएनए का डायग्राम पूछ लेता है कभी कभी, कौन सी अमाइनो एसिड बाइंडिंग साइट है, तो ये टीआरएनए का ये वाला स्ट्रक्चर, ये वाला स्ट्रक्चर जरूर कर करके जाएंगे, ठीक है, आपने ऑलरेडी क्लास 11th में भी पढ़ा हुआ है इसको, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं मेरे बच्चों, आगे देखते हैं ये ट्रांसलेशन मेरा बच्चा ये करके तो जाना, तो ये करके तो जाना, लेकिन इसे मैंने बहुत ही इजी वे में समझाया है, जाकर देखना। ट्रांसलेशन शादी वाली ट्रिक दी है मैंने, वीडियो देखो जाकर के, chapter 4 का मैंने प्लेलिस्ट बना दी है, जाकर बहुत ही इजी वे में शादियां कराओगे और ट्रांसलेशन कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत ही इंपॉर्टेंट सर जी। आगे देख मेरा बच्चा, आगे देखो। फिर उसके बाद लैक ओपेरॉन का, ठीक है, लैक ओपेरॉन अगर तुम्हें समझना है, ठीक है, लैक ओपेरॉन इस बार नीट का क्वेश्चन था यहां से, तो ये वाले आपको डायग्राम पता होने चाहिए, साथ ही साथ एंजाइम की पोजीशन वगैरह, ठीक है, और कौन सा एंजाइम, कौन सा पर्टिकुलर जीन कौन सा एंजाइम सेक्रेट करता है, ये पता होना चाहिए तुम्हें, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं मेरे बच्चों, आगे की तरफ बढ़ते हैं। और तो I hope कि आपको चीजें समझ में आ रही होंगी। और यहां पर देखिए डीएनए फिंगरप्रिंटिंग से इस बार क्वेश्चन पूछा गया था मेरे बच्चों, 3 मार्क्स का, तो ये अगर आपको पता है तो आपको डीएनए फिंगरप्रिंटिंग पता है। Father of DNA fingerprinting किसे कहते हैं बताओ? एलेक्स जेफरी, है ना, पढ़ लेंगे मेरे बच्चों। चैप्टर 5 है ना, अब आता है हमारा कौन सा, chapter 5। chapter 5 में कौन कौन से इंपॉर्टेंट डायग्राम है मेरे बच्चों? यहाँ पर देखिए यूरे एंड मिलर का एक्सपेरिमेंट जो किया गया था ये कई बार मेनी टाइम्स नीट में पूछ लिया गया, बोर्ड में तो नहीं जनरली पूछा जाता है, ठीक है। तो अगर आप नीट की भी साथ साथ प्रिपरेशन कर रहे हैं या MSTCT की, तो इसके लिए आप पढ़ लेंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर देखिए नीचे की तरफ और आते हैं, होमोलॉगस और एनालॉगस ऑर्गन पूछ लिया जाता है मेरे बच्चों। होमोलॉगस ऑर्गन कई बार स्ट्रक्चर बना देता है और पूछ लेता है। और उससे पहले हम पढ़ेंगे, यहाँ पर देखिए यहाँ से क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। ये म्यूटेशन, क्रोमोसोमल एबरेशन, यहां से क्वेश्चन पूछा जाता है। ये डायरेक्ट स्ट्रक्चर बना देगा, पूछ लेगा क्या डिलीशन है, डुप्लीकेशन है, इन्वर्जन है या ट्रांसलोकेशन है, ठीक है मेरे बच्चों। तो ये कर लेंगे। साथ ही साथ चलो एक क्वेश्चन बता दो मुझे, आप एक क्वेश्चन मुझे बता दो, फादर ऑफ म्यूटेशन किसे कहते हैं? फादर ऑफ म्यूटेशन किसे कहते हैं बताओ? एलेक्स जेफरी। नहीं sir ji, father of mutation Alex Jeffrey को नहीं कहते हैं, किसको कहते हैं मेरे बच्चों बताइए? Hugo de Vries. किसे कहते हैं मेरे बच्चों? Hugo de Vries. Father of Alex Jeffrey किसके थे? डीएनए फिंगरप्रिंटिंग के, ठीक है। तो यहाँ पर देखो होमोलॉगस एनालॉगस ऑर्गन बना देगा ऐसे और आपको आइडेंटिफाई करना पड़ेगा, ठीक है। और यहाँ देखो ये पूछ ले, मैं भी पूछ सकता है कि बताओ ये क्या है, कौन सा वेस्टिजियल ऑर्गन है, तो आपको मे भी रिप्रेजेंट करना हो सकता है, ठीक है। यहाँ पर स्ट्रक्चर बना सकता है वेस्टिजियल ऑर्गन का, तो ये आपको मे बी आइडेंटिफाई, जनरली तो नाम ही देता है लेकिन भरोसा नहीं, ठीक है, क्योंकि जो आप नहीं पढ़ करके जाएंगे वही पूछा जाएगा, जो आप नहीं पढ़ करके जाएंगे वही पूछा जाएगा मेरे बच्चों। इस तरह से होता है चैप्टर 5 फिनिश। मेरे बच्चों मैं बता दूं, ह्यूमन इवोल्यूशन से 3 मार्क्स का क्वेश्चन पूछा गया था, जाकर पढ़ लीजिए। ह्यूमन इवोल्यूशन की मैंने ट्रिक आपको ऑलरेडी दी हुई है। अब मेरे बच्चों आते हैं जरा चैप्टर 6 पर। चैप्टर 6 बड़ा इंपॉर्टेंट है मेरे बच्चों, डायग्राम के बेसिस पर, ठीक है। तो पहला जो आपको स्ट्रक्चर पढ़ना चाहिए मेरे बच्चों, पहला जो स्ट्रक्चर पढ़ना चाहिए वो स्ट्रक्चर ऑफ रूट है एंड रूट हेयर, दोनों ही क्वेश्चन इस बार पूछे गए थे, ठीक है। रूट का स्ट्रक्चर और रूट हेयर का स्ट्रक्चर, ठीक है, ये दोनों आपको पढ़कर जाने चाहिए। साथ ही साथ मेरे बच्चों अगर हम नीचे की तरफ आए तो यहाँ पर देखिए आप सिम्प्लास्ट और एपोप्लास्ट मूवमेंट जो होता है वो आपको पढ़ करके जाना चाहिए, ठीक है। और कौन सा? सिम्प्लास्ट और एपोप्लास्ट मूवमेंट, इससे आपको पता चलेगा, ये आपको पढ़ करके जाना चाहिए। साथ ही साथ मेरे बच्चों, अच्छा चैप्टर क्लास 11th में ही 5th जो चैप्टर है सेल स्ट्रक्चर एंड ऑर्गेनाइजेशन, उसमें आपने प्लाज्मा मेम्ब्रेन का स्ट्रक्चर पढ़ा है ऐसा, ठीक है। प्लाज्मा मेम्ब्रेन का स्ट्रक्चर ऑलरेडी आपने ऐसा पढ़ा है, अगर आपने नहीं पढ़ा तो ये जरूर पढ़ लीजिएगा। फास्फोबाइलिपिड लेयर, ठीक है, एक्वापोरिन वगैरह क्या क्या होता है, ठीक है, कौन कौन से प्रोटीन होते हैं, किस चैनल के लिए होते हैं, ये सारी चीजें पढ़ लेना। अच्छा आगे देखो, आगे देखो मेरे बच्चों, ये हो गया हमारा। आगे देखिए कुछ ग्राफ पूछे जाते हैं मेरे बच्चों, ठीक है, कुछ ग्राफ वगैरह भी पूछ लिए जाते हैं।
आगे की तरफ हम बढ़ेंगे, आगे की तरफ बढ़ेंगे, ये तो छोड़ो, यहां देखो स्टोमेटा, ठीक है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। ये स्टोमेटा का स्ट्रक्चर बना देगा और दे देगा मेरे बच्चों कि बताओ ये ए है कौन सी सेल है, ये बी है, ये कौन सी सेल है, आपको नाम लिखना पड़ सकता है, ठीक है। ऐसे ए बी सी डी लिख देगा और आपको उसका क्या करना पड़ेगा, लेबलिंग करना होगा, बताना होगा कि ये कौन सी सेल है, ठीक है। चलिए I hope आपको समझ में आ रहा होगा मेरे बच्चों, ठीक है। आगे की तरफ बढ़ते हैं मेरे बच्चों, ठीक है, आगे की तरफ बढ़ते हैं। अच्छा, opening and closing of stomata पढ़ करके ही जाना मेरे बच्चों, ठीक है। वहीं अगर हम बात करें चैप्टर 7 की, तो चैप्टर 7 में भी कुछ जो डायग्राम है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है मेरे बच्चों। आइए जरा देखते हैं कौन कौन से। यहाँ पे देखो ये ग्राफ दिए गए मेरे बच्चों, ठीक है, एक्सपोनेंशियल ग्रोथ और लॉजिस्टिक ग्रोथ, ठीक है। देखो ये दोनों पढ़ करके ही जाना, ठीक है, दोनों पढ़ करके ही जाना, पूछा गया है इस बार, ठीक है, पूछा गया है इस बार मेरे बच्चों। आगे देखते हैं मेरे बच्चों, आगे देखते हैं। ऑक्सीजन वगैरह तो पढ़ करके ही जाना है तुम्हें, ठीक है, ऑक्सीजन वगैरह तो पढ़ करके ही जाना है। नीचे की तरफ आइए और नीचे की तरफ आइए, बस जो इंपॉर्टेंट है मैं वही आपको बता रहा हूं, ठीक है। अननेसेसरली आपको कोई भी ऐसी चीज नहीं दूंगा जिससे कि आपका सिर्फ टाइम वेस्ट हो मेरे बच्चों और वो एग्जाम में क्वेश्चन पूछे ना जाए, ठीक है। आगे की तरफ आइए, इस चैप्टर में अब चैप्टर 7 में नहीं है डायग्राम, अब चैप्टर 8 की बारी है। चैप्टर 8 में देखते हैं मेरे बच्चों कौन सा इंपॉर्टेंट डायग्राम है, ठीक है। चैप्टर 8 में ये देखो, चैप्टर 8 तो भैया डायग्राम बेस्ड ही है, चैप्टर 8 तो डायग्राम बेस्ड ही है, रेस्पिरेशन और सर्कुलेशन का, ठीक है, तो ये आपको पता ही होना चाहिए, ठीक है। और एल्वियोलाई का ये स्ट्रक्चर भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं मेरे बच्चों, आगे बढ़ते हैं, नीचे की तरफ आइए। नीचे की तरफ अगर आप आते हैं तो ये ट्रैकिया वगैरह तो आप उसी डायग्राम में ही पढ़ लेते हैं, ठीक है, डायफ्राम वगैरह की पोजीशन। अब ये जो डायग्राम है मेरे बच्चों काफी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, कि कैसे एक्सचेंज ऑफ गैसेस होता है वो आपको पता चलता है इससे, तो ये काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है, काफी भयानक है, काफी अच्छा है, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, तो आप इसको जरूर पढ़ करके जाएंगे। वहीं बात करें हम कुछ और इंपॉर्टेंट डायग्राम की, तो यहाँ पर देखिए cadet face right, Bohr's effect, OHDC, oxygen haemoglobin dissociation curve, यही है मेरे बच्चों, ये आपको पढ़ करके जाना है, इंपॉर्टेंट है। सर आप क्या बोल रहे हैं समझ में नहीं आ रहा है, जब पढ़ाऊंगा तो समझ में आएगा, ठीक है। चलिए आगे देखिए मेरे बच्चों, यहाँ पर क्लोराइड शिफ्ट वगैरह दिया गया है, तो अगर आपके पास टाइम है या फिर आप जानना चाहते हैं एक्चुअल में सेलुलर लेवल पर कैसे ट्रांसपोर्टेशन होता है गैसेस का, तो आपको ये दोनों डायग्राम पढ़ने चाहिए, ठीक है, दोनों ही डायग्राम आपको पढ़ने चाहिए, ठीक है। आगे नीचे की तरफ आते हैं मेरे बच्चों, नीचे की तरफ आएंगे अगर हम, तो यहां पर अब हमारे लिए कुछ इंपॉर्टेंट चीजें हैं। ये सिंगल सर्कुलेशन, डबल सर्कुलेशन तो पढ़ लेना। इस बार जो पूछा गया था मेरे बच्चों, इस बार जो पूछा गया था वो ये क्वेश्चन था, यहां से ये वाला चार्ट पूछा गया था डबल सर्कुलेशन का, 3 मार्क्स का, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो हो सकता है इस बार सिंगल सर्कुलेशन पूछ ले। क्या पूछ ले मेरे बच्चों? सिंगल सर्कुलेशन पूछ ले। यहाँ ऊपर दिया गया सिंगल सर्कुलेशन, ठीक है, फिशेस वगैरह में होता है, आपको पता है। अच्छा, थोड़ा हॉर्न वगैरह बजेगा तो थोड़ा एडजस्ट करना, ठीक है। हो सकता है इस बार ये पूछ ले। तो सिंगल सर्कुलेशन और डबल सर्कुलेशन क्या होता है ये जरूर पढ़ कर जाना मेरे बच्चों, ठीक है। और मैं आपको बताऊं, कैपिलरी एंड वेन्स दोनों का स्ट्रक्चर पढ़ करके जाना। और आपको क्या पढ़ना चाहिए, आपको पढ़ना चाहिए मेरे बच्चों, देख रहे हो हॉर्न कितना अच्छा बजाते हैं लोग। <laughs> चलो यहां पर देखो मेरे बच्चों, ये आपको है क्लॉटिंग, ठीक है, ब्लड की क्लॉटिंग कैसे होती है, ये वो मैकेनिज्म, इसे आप पढ़ करके जाएंगे। 3 मार्क्स का इस बार पूछा गया था, मोस्ट ऑफ the case में ये पूछा जाता है, चाहे वो बोर्ड का एग्जाम हो, चाहे MHT या फिर नीट का, कहीं ना कहीं तो क्वेश्चन आ ही जाएगा, तो पढ़ लेंगे तो ज्यादा अच्छा होगा। हार्ट का स्ट्रक्चर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, तो आपको हार्ट के स्ट्रक्चर में कौन सा पढ़ना है इस चीज को ध्यान दो। हार्ट के स्ट्रक्चर में जो सबसे बेहतरीन स्ट्रक्चर है मेरे बच्चों, ये एनाटॉमी वाला है, इंटरनल वाला, ये आपको पढ़ करके ही जाना चाहिए, वेरी वेरी IMP। और ये अगर आपने इसकी प्रैक्टिस कर ली तो फिर तो आपको तो मेरे बच्चों मार्क्स मिलने ही मिलने, 4 मार्क्स एटलीस्ट मिलेगा, वो चाहे आपको बोर्ड के एग्जाम में मिले, चाहे MHT में या फिर नीट में, 100% मिलना है, ठीक है, इस चीज की गारंटी है, ये सबसे इंपॉर्टेंट है, ठीक है। वॉल्व वगैरह से क्वेश्चन पूछ ले जाते हैं, बाइकस्पिड वॉल्व, ट्राइकस्पिड वॉल्व या फिर सेमी लूनर वॉल्व, कहां पर एट्रिया है, कहां पर वेंट्रिकल है, यहीं से पता चलता है, ठीक है। सबसे इंपॉर्टेंट वाला डायग्राम यही है। आगे बढ़ते हैं मेरे बच्चों, SA node और AV node, यहां से भी क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, पूछ लिया जाता है, ठीक है, यहां से भी पूछ लिया, पुरकिंजे फाइबर वगैरह के बारे में, तो ये वाला डायग्राम भी पढ़ लेंगे। फिर उसके बाद मेरे बच्चों, फिर उसके बाद और कौन सा डायग्राम आपको पढ़ना है, फिर उसके बाद नीचे देखिए ये, ठीक है, हार्ट साइकिल, ये पढ़ लेना मेरे बच्चों, ये इंपॉर्टेंट है ना, ये इंपॉर्टेंट, ये भी पढ़ लेंगे। और इसके बाद कौन सा डायग्राम पढ़ना है आपको, देखो ये है बच्चों आर्टरी और वेन, इसका स्ट्रक्चर, ये जरूर पढ़ करके जाएंगे। यहां से 3 मार्क्स का क्वेश्चन पूछा गया था इस बार, अगर ये आपको स्ट्रक्चर पता होता तो आप थोड़ा बहुत एक्सप्लेन कर देते तो आपको मिलते कितने, 3 मार्क्स, ठीक है। चलिए इतना समझ में आया मेरे बच्चों, इतना समझ में आया। और देखिए इस चैप्टर का सबसे फेवरेट ये मेरे बच्चों इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ, ये पूछा जाता है इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम, ठीक है। ईसीजी का ये चार्ट पूछ लिया जाता है, दे देगा ऐसे स्पाइक्स दे देगा, बोलेगा ये ए है, ये बी है और ये सी है, बताओ ये क्या क्या है, ठीक है। कार्डियक सिस्टोल है, एट्रियल सिस्टोल है, वेंट्रिकुलर सिस्टोल है, डायस्टोल है, ये सारी चीजें पूछता है आपसे, तो ये जरूर पढ़ करके आप जाएंगे, ठीक है। तो इस तरह से हमने चैप्टर फर्स्ट से चैप्टर 8 तक इंपॉर्टेंट डायग्राम देख लिए मेरे बच्चों। अब चैप्टर 9 से लेकर के चैप्टर 15 तक के हम इंपॉर्टेंट डायग्राम देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो कैसे लगी कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।